Hello everyone, welcome to my YouTube channel NCERT gurukul 2020 में आप सबका स्वागत है। टेंथ क्लास का नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आपने इससे पहले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं टेंथ क्लास के तो आप आई बटन पे जाके देख सकते हैं और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक मिल जाएगा। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं reproduction in plants. Reproduction in plants में हम सबसे पहले क्या देखेंगे, How do organism reproduce. सबसे पहले तो हम रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे कि आखिर रिप्रोडक्शन होता क्या है, उसको देख लेते हैं सबसे पहले। How do organism reproduce. Reproduction is the process by which living organism produce new individual similar to themselves. यानी रिप्रोडक्शन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें क्या होता है, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं वो क्या करते हैं, अपने जैसा ही नया जो इंडिविजुअल है उसको प्रोड्यूस करने का काम करते हैं। It basically involve the making copies of the blueprint of the body design. जैसी हमारी बॉडी होती है, जैसा आ, किसी ऑर्गेनिज्म की बॉडी है, हूबहू उसकी जैसी ही कॉपी इसमें तैयार की जाती है रिप्रोडक्शन में। Reproduction ensure continuity in of life on earth. यानी जो रिप्रोडक्शन है वो क्या इंश्योर करता है कि जो अर्थ है उस पर लाइफ की जो कंटिन्यूटी है, लाइफ जीवन जो है वो बना रहे। ठीक है। Chromosome in the cell contain the information for inheritance of feature which are passed from generation to generation in the form of DNA molecules. यानी जो क्रोमोसोम होते हैं सेल के अंदर, यानी जैसे ये सेल है, ठीक है, तो इस सेल के अंदर ये जो न्यूक्लियस होता है इसके अंदर एक जाल पाया जाता है जिसको हम क्या बोलते हैं, क्रोमोसोम्स। तो ये जो क्रोमोसोम होते हैं ये क्या करते हैं, हमारे इसके अंदर सारे जो भी हमारे इनहेरिटेंस ऑफ फीचर्स हैं, हमारे जो भी कैरेक्टर हैं, वो सब ये क्या कैरी करते हैं क्रोमोसोम, और किसकी फॉर्म में, डीएनए मॉलिक्यूल्स की फॉर्म में। और इसको क्या करते हैं, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन, यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पर जा ले जाकर उनको छोड़ देते हैं। जैसे हमारे पेरेंट्स के जो कैरेक्टर हैं वो हमारे अंदर आते हैं, जैसे उनके, चाहे उनके बाल हमारे हमारे बाल उनके जैसे हों, या फिर हमारी आइज़ उनकी जैसी हों, या फिर हमारा जो स्किन का कलर है उनके जैसा हो, या हमारा बॉडी टेक्सचर उनके जैसा हो, आई थिंक समझ में आ रहा होगा। So reproduction involve copying of DNA and other cell apparatus, यानी जो रिप्रोडक्शन है वो क्या करता है, डीएनए की कॉपी करता है और जो सेल एपरेटस होते हैं, जो सेल के अंदर जो भी चीज़ें होती हैं उनको भी क्या करता है, कॉपी करने का काम करता है। The copy with be similar to original और एंड नॉट आइडेंटिकल, यानी जो ये कॉपी होती है वो बिल्कुल सिमिलर होती है, कोई आइडेंटिकल नहीं हो, मतलब ना कि आइडेंटिकल होती है, ठीक है। This property is variation which is the basis and necessary for evolution of living beings. यानी ये जो वेरिएशन आते हैं, जो पीढ़ी दर पीढ़ी जो वेरिएशन आते हैं, जैसे आ, किसी के पेरेंट्स बहुत अच्छी हाइट के थे और उसके बाद उसके जो आने वाली पीढ़ी है उसमें क्या हो गया, उनके बच्चे की हाइट क्या हो गई, थोड़ी सी उनसे कम रह गई या उनसे ज़्यादा हो गई। तो ये जो वेरिएशन आते हैं पीढ़ियों के अंदर, ये जो इवोल्यूशन होता है लिविंग बींग्स का, उसके लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, ठीक है। Variation help the species with withstand drastic environment change, thus save the species from become extinct and promote its survival for longer time. यानी जो ये वेरिएशन है स्पीसीज़ के अंदर, जो ये वेरिएशन आती हैं, ये क्या होती हैं, ये पीढ़ी दर पीढ़ी इंसान को या जो भी स्पीसीज़ हैं, चाहे वो एनिमल्स की हों, प्लांट की हो, चाहे ह्यूमन बींग्स की हो, तो उन स्पीसीज़ को क्या करता है वो धीरे धीरे अलग अलग तरीके के एनवायरनमेंट में जीना सिखाता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन जो होता है जनरली टू टाइप का होता है। कौन कौन सा? एक तो होता है हमारा sexual रिप्रोडक्शन और एक होता है asexual रिप्रोडक्शन। तो sexual रिप्रोडक्शन जो होता है उसके अंदर दो पेरेंट्स ज़रूरी होते हैं, यानी मेल एंड फीमेल गैमेट दोनों इसमें अलाउ होते हैं। और जो sexual asexual reproduction होता है उसके अंदर सिंगल पेरेंट होता है सिर्फ, ठीक है। फिर इसमें गैमेट फॉर्म नहीं होते हैं जो asexual रिप्रोडक्शन होता है उसके अंदर, और जो sexual रिप्रोडक्शन होता है उसके अंदर क्या होता है, गैमेट्स बनते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आता है progeny is identical to parents. जो प्रोपेगेनी होती है, मतलब जो संतान होती है वो अपने पेरेंट्स जैसी ही होती है सेम, ठीक है, एक हूबहू वैसी ही होती है। लेकिन जो sexual रिप्रोडक्शन होता है उसके अंदर जो प्रोपेगेनी होती है या जो संतान होती है वो सिमिलर होती है अपने पेरेंट्स के, बट हूबहू कॉपी नहीं होती। अगर हम लोग हूबहू कॉपी होते अपने पेरेंट्स के तो शायद हम लोग उन जैसे ही दिखते, हम उनसे अलग नहीं दिखते, ठीक है।
Asexual reproduction is extremely useful as a mean to rapid multiplication, mean of rapid multiplication. जो asexual reproduction है वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है क्योंकि इससे क्या होता है, लगातार जो रैपिड मल्टीप्लिकेशन जो है इससे हम करवा सकते हैं। It is common in a lower plant and animals. जो लोअर प्लांट और एनिमल होते हैं उनके अंदर ये क्या है, कॉमन होता है। मोड ऑफ asexual reproduction, अब जो asexual reproduction है उसके बारे में हम सबसे पहले पढ़ेंगे। The mode depend on the body design of the organism, यानी ये जो asexual reproduction है वो किस पे डिपेंड करता है, जो ऑर्गेनिज्म है उसकी बॉडी डिज़ाइन पे डिपेंड करता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है, सबसे पहला हमारा टॉपिक क्या आता है, fission. The parent cell divide split into two daughter cell, daughter cell binary fusion split into many cell multiple fusion. यानी फ्यूज़न भी दो तरीके का होता है, ठीक है, कौन कौन सा, एक तो होता है कौन सा बाइनरी फ्यूज़न और एक होता है क्या हमारा मल्टीपल फ्यूज़न, ये रहा, ठीक है। तो बाइनरी फ्यूज़न में तो क्या होता है, जो भी ऑर्गेनिज्म है, जैसे ये ऑर्गेनिज्म है ये कट होके क्या हो गया, दो में डिवाइड हो गया। बट जो मल्टीपल फ्यूज़न हुआ उसके अंदर क्या हुआ, ये ऑर्गेनिज्म है, ये छोटे छोटे बहुत सारे ऑर्गेनिज्म में डिवाइड हो गया। नेक्स्ट देखते हैं Fission. बाइनरी फ्यूज़न में क्या होता है, the permanent sorry fission, binary fission में क्या होता है, the parent cell divide into two equal halves, equal halves यानी जो डॉटर सेल होती हैं उनमें दो समान पुत्री कोशिकाओं में डिवाइड हो जाता है ये। और इसका एग्जाम्पल क्या आता है हमारा, अमीबा, ये रहा डायग्राम इसका। और जैसे लेशमानिया है, इसका डायग्राम देख लीजिए, ये रहा यहाँ पर साइड में, यहाँ डायग्राम है आपका लेशमानिया का, ठीक है। तो ये भी क्या है, एक तरीके से एक प्रोटोजोआ है जो एक डिजीज़ कैरी करता है इंसान के अंदर, जिसको उस डिजीज़ का नाम है काला आजार, ठीक है। A whip like structure at one end and binary fusion occur in the definite orientation, यानी जो, आ, जो डेफिनेट ओरिएंटेशन होता है वहीं से इसके अंदर क्या होता है, जो लेशमानिया होता है उसके अंदर भी जो बाइनरी फ्यूज़न होता है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं मल्टीपल फ्यूज़न। जो मल्टीपल फ्यूज़न होता है वो किस में होता है, प्लाज्मोडियम में होता है। ये रहा प्लाज्मोडियम का डायग्राम।
Multiple fusion में क्या होता है, जो पेरेंट सेल होती है वो बहुत सारी डॉटर सेल के अंदर डिवाइड हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पर दो टर्म आ रही हैं हमारे पास, न्यूक्लियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस। तो इनको समझते हैं। सबसे पहले तो न्यूक्लियोकाइनेसिस क्या होती है उसको देखते हैं। उसके लिए हमें ये डायग्राम देखना होगा। जैसे हमारे पास ये अमीबा है, इसके अंदर ये जो बीच वाला पार्ट है ये तो है न्यूक्लियस, और ये जो डॉट डॉट आपको ब्लू कलर पार्ट में दिखाई दे रहा है ये है इसका क्या, साइटोप्लाज्म। तो जब साइटोप्लाज्म में डिवीज़न होता है तो वो तो होता है साइटोकाइनेसिस, और न्यूक्लियस में जब डिवीज़न होगा तो उसको हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोकाइनेसिस, ठीक है। देखिए the process where nucleus lengthness, lengthness का मतलब होता है जहाँ न्यूक्लियस लंबा हो जाता है उसको हम बोलते हैं क्या, न्यूक्लियोकाइनेसिस। ये रही न्यूक्लियोकाइनेसिस स्टेज, ठीक है। उसके बाद जहाँ पर where the cytoplasm lengthness is cytokinesis, तो ये हो गई क्या, साइटोकाइनेसिस। यहाँ पर ये जो साइटोकाइनेस साइटोप्लाज्म दिखाई दे रहा है ये है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं budding. Budding, a bud develop as a outgrowth on parent body due to the repeat cell division at the specific site. यानी जैसे ये ईस्ट है, इसके अंदर एक स्पेसिफिक साइट होगी जहाँ पर क्या होगा, लगातार क्या होगा, डिवीज़न होगा सेल के अंदर। तो क्या होगा इसके अंदर, जैसे ये साइट है यहाँ पर ये, तो यहाँ पर क्या हुआ, लगातार इस जगह पर क्या हो गया, मल्टीपल डिवीज़न होने स्टार्ट हो गए। तो जैसे ही मल्टीपल डिवीज़न होंगे तो ये सेल क्या होगी, ये उभर जाएगी ऊपर की तरफ, और इसका न्यूक्लियस भी क्या हो जाएगा, अभी हमने पढ़ा न्यूक्लियोकाइनेसिस की प्रोसेस में आ जाएगा, जिससे क्या हो जाएगा, ये सेल जो न्यूक्लियस होगा अंदर की तरफ वो न्यूक्लियस टूट जाएगा और फिर ये सेल धीरे धीरे और लंबी होती चली जाएगी, और इस तरीके से इसके अंदर बड बननी स्टार्ट हो जाएंगी। तो ये जनरली जो प्रोसेस होती है ये हाइड्रा और ईस्ट के अंदर होती है। ये देखिए हाइड्रा का diagram. Spore formation, spore formation क्या होता है वो भी देख लेते हैं। Spore form, spore which are present in spirogyra are small bulb like, यानी जो स्पोर होते हैं वो स्पोर स्पायरोगायरा जो होता है उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, कैसे, स्मॉल बल्ब लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, which covered by Thick walls that protect them until they come in contact with suitable condition. यानी जैसे यहाँ क्या कहना चाह रहा है ये कि जो ये स्पायरोगायरा होता है, इसके अंदर ये जो बड होती है, ये जो स्पोरेंजियम है, इसके अंदर क्या होता है, बहुत सारे स्पोर जो होते हैं वो बंद रहते हैं, ठीक है। और जब ये मैच्योर हो जाता है तो ये स्पोर फट जाता है, ठीक है। ये स्पोरेंजियम क्या होता है, ब्रस्ट हो जाता है। ये देखिए ब्रस्ट हो रहा है, और ये ब्रस्ट होकर क्या होता है, ये स्पोर जगह जगह पर फैल जाते हैं। और ये जो स्पोर होते हैं इसके ऊपर से हार्ड कवरिंग होती है। जब तक इसको कोई फेवरेबल कंडीशन नहीं मिलती, इसके अंदर जो मटेरियल होता है जो क्या कर सकता है, अलग से दूसरा क्या बना सकता है, स्पायरोगायरा बना सकता है, या फिर आपका जो फंगस है वो बना सकता है, तब तक स्टोर रहता है जब तक कि उसको कोई फेवरेबल कंडीशन नहीं मिलती। फिफ्थ क्लास में आई थिंक आप लोगों ने पढ़ा होगा कि किसी भी चीज़ को जर्मिनेट होने के लिए फेवरेबल कंडीशन कौन-कौन सी चाहिए होती है। तो जैसे मॉइस्ट हुआ, एयर हुआ, सॉइल हुआ, या फिर उसको बेस हुआ उसका। जैसे अगर फंगस है वो ग्रो कहाँ करेगी, जहाँ पर नमी होगी। नमी कहाँ होती है, जो भी सड़ा हुआ पदार्थ होता है, सड़ी हुई जो चीज़ें होती हैं उनके ऊपर ग्रोथ करती हैं ये, ठीक है। Under favourable condition they germinate and produce new Rhizopus individual. यानी ये क्या करते हैं, जो फेवरेबल कंडीशन होती है उसमें जर्मिनेट होते हैं और नया जो राइजोपस होता है वो बनाते हैं। नेक्स्ट हमारा VEGETATIVE PROPAGATION है FRAGMENTATION। FRAGMENTATION क्या होता है, जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं और जिनकी सिंपल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होती है, यानी जिनकी बॉडी बिल्कुल सिंपल होती है, उनके अंदर ये प्रोसेस पाई जाती है। तो क्या होता है, सडनली जैसे ये एक पार्ट है, ठीक है, और ये अचानक से क्या होता है, कहीं से टूट जाता है, तो जहाँ से भी ये पार्ट टूटकर अलग होगा, जैसे ये दोनों पार्ट अलग-अलग हो गए, तो ये दोनों पार्ट क्या करेंगे, अलग से इंडिविजुअल ग्रो करेंगे और एक नया क्या बनाएँगे, आ, जो एल्गी है, स्पाइरोगायरा है, उसको बनाएँगे। इसके बाद आता है हमारा REGENERATION। REGENERATION क्या होता है, जब जो मेन पेरेंट प्लांट होता है या पेरेंट जो ऑर्गेनिज्म है उसका क्या होता है, ये ओल्डर पार्ट है, ठीक है, ये क्या करता है, दो भागों में डिवाइड हो जाता है, दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। अब दोनों पार्ट जो होते हैं वो क्या करते हैं, दोनों इंडिविजुअल अलग-अलग ग्रो करते हैं और एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बनते हैं। तो REGENERATION के बारे में देख लेते हैं। जो सिंपल एनिमल लाइक हाइड्रा और प्लेनेरिया जो है उनके अंदर क्या होता है, न्यू, न्यू इंडिविजुअल बनता है जब क्या होता है, पुराना पार्ट टूटता है। जैसे ये पुराना पार्ट है, ये टूटा तो क्या हुआ, दो नए इंडिविजुअल बन गए, ठीक है। It It is carried out by specialized cell which divide and differentiate to form the complete individual. यानी ये जो आ, ये किसके कारण होता है, जो स्पेशलाइज्ड सेल होती हैं वही डिवाइड होती हैं और जिनके कारण क्या होता है, ये कंप्लीट इंडिविजुअल डिफ्रेंशिएट होते हैं, ठीक है, अलग-अलग हो जाते हैं ये। These cells multiply and form this mass of the cell, other part are generated. यानी जो अलग-अलग पार्ट हैं, जैसे ये दोनों अलग-अलग पार्ट हैं, ये क्या करते हैं, अलग-अलग इंडिविजुअल को जनरेट करते हैं। REGENERATION फॉलोज एन, जैसे REGENERATION का यहाँ पर एक एग्जांपल प्लेनेरिया का है आपके लिए, ये देखिए ये रहा, ये प्लेनेरिया का डायग्राम है। तो इसमें क्या हुआ, ये प्लेनेरिया है, ओल्डर पार्ट है, ठीक है, और इसने क्या किया, ये यहाँ से जो वाइट पार्ट है ये अलग पार्ट हुआ, ये अलग पार्ट हुआ, तो क्या हुआ, ये पार्ट और ये पार्ट, दोनों पार्ट ने क्या किया, अलग-अलग ग्रोथ करना शुरू किया और नए दो इंडिविजुअल बन गए। इसके बाद आता है वेजिटेटिव जो प्रोपेगेशन है वो देखते हैं। A mode of reproduction in which reproduction take place from the vegetative part like the stem, root and leaves. यानी ऐसा रिप्रोडक्शन जिसके अंदर क्या होता है, जो, आ, वेजिटेबल है या जो प्लांट है उसके वेजिटेटिव पार्ट से रिप्रोडक्शन होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, VEGETATIVE PROPAGATION। तो ये कौन-कौन से से हो सकता है, लीफ से हो सकता है, स्टेम से हो सकता है और रूट से हो सकता है। तो इसमें सबसे पहला जो नेचुरल मेथड है उसके अंदर क्या होता है, सबसे पहला क्या आता है हमारा बाय रूट्स। जो रूट्स है उसके अंदर जो डहेलिया होता है उसके अंदर एडवेंटिटियस जो रूट होती है उसके अंदर ये प्रोसेस पाई जाती है। और स्टेम जो है उसके अंदर क्या आ जाएगा हमारा पोटैटो और जिंजर, ठीक है। इसके बाद इसका जो लीव्स है उसका एग्जाम्पल क्या आ जाएगा, ब्रायोफिलम जो लीफ होती है उससे भी क्या होता है, नया प्लांट बनता है। इसके बाद हमारा आता है आर्टिफिशियल मेथड्स। आर्टिफिशियल मेथड में क्या आएँगे हमारे, ग्राफ्टिंग, ठीक है, grafting, cutting and layering and tissue culture या टिश्यू एडेचर, ठीक है। इसके बाद देखते हैं जो ग्राफ्टिंग होती है वो मैंगो में होती है, CUTTING होती है रोज़ के अंदर CUTTING करके लगाते हैं। फिर जो LAYERING होती है वो जास्मिन वाले प्लांट में होती है, और जो टिश्यू कल्चर जो होता है वो किसमें होता है, ऑर्किड्स और ऑर्नामेंटल प्लांट जो होते हैं उनके अंदर किया जाता है। ऑर्नामेंटल प्लांट का मतलब गाइज यहाँ पर होता है जो सजावटी पौधे होते हैं उनके अंदर। तो इनका डायग्राम देख लेते हैं एक बार, अच्छे से समझ में आएगा।
देखो ये टिश्यू कल्चर है, जैसे क्या होता है कि इस टेस्ट ट्यूब के अंदर ही इस प्लांट को ग्रो करवाया जाता है। और CUTTING में क्या होता है, जैसे ये प्लांट है, इसकी एक ब्रांच को क्या किया जाता है, ज़मीन में दबा दिया जाता है। और जब ये प्लांट क्या होता है, ये जो ब्रांच जो दबाई थी हमने, उसके अंदर से क्या होता है, रूट बनना स्टार्ट हो जाती हैं और नया प्लांट ऊपर की तरफ ग्रो करने लगता है। ग्राफ्टिंग में क्या होता है गाइज, जैसे एक प्लांट का स्टेम है उसको क्या किया जाता है, एक जगह से पर्टिकुलर स्पेस से काट लिया जाता है और वहाँ दूसरे उसी स्पीसीज़ के दूसरे प्लांट को लाकर, जैसे एक ब्लैक रोज़ का प्लांट है और एक येलो रोज़ का प्लांट है, और हम चाहते हैं कि एक ही प्लांट के ऊपर दोनों तरीके के रोज़ पन हों, तो क्या करेंगे कि इसके उसको हम ग्राफ्टिंग की हेल्प से कर सकते हैं। तो इसका डायग्राम एक बार आपको अच्छे से दिखा देती हूँ। ये रहा ग्राफ्टिंग, देख लेते हैं। देखिए क्या किया जाता है, जैसे ये प्लांट ब्रांच है, स्टेम है प्लांट की, इसमें क्या किया इन्होंने कि यहाँ से इसमें कट लगाया, ठीक है, वी शेप में, और ऊपर वाला जैसे ये जो नीचे वाला स्टेम होता है उसमें इस तरीके से कट लगाई जाती है और ऊपर वाला जो स्टेम होता है उसमें इस तरीके से, तो इसको इस इसके अंदर इस तरीके से फिक्स किया जाता है और ऊपर से यहाँ पर जो हमारी मैन्योर होती है उसको लगाकर फिर उसके ऊपर से गीला कपड़ा लपेट दिया जाता है, जिससे क्या होता है मॉइस्चर बनी रहती है और ये जो स्टेम होता है वो फिक्स हो जाता है और जिससे क्या होगा वो दोनों स्टेम एक स्टेम में ग्रोथ करते हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं LAYERING। LAYERING भी कुछ कुछ हमारा जो CUTTING है उसके जैसा ही होता है। इसमें भी क्या होता है, देखिए गाइस ये रहा डायग्राम। इसमें क्या होता है, जो प्लांट होता है उसकी ब्रांचेज होती हैं, उनको देखिए यहाँ पर दे रखा है, इनको क्या किया जाता है, दबा दिया जाता है और इसी ब्रांच से क्या होता है कुछ एक जड़ें ही निकलती हैं, बाकी क्या होता है वही जो ब्रांच होती है वो आगे की तरफ ग्रो करती है। आगे देखते हैं बेनिफिट ऑफ VEGETATIVE PROPAGATION। तो जो VEGETATIVE PROPAGATION है उसके क्या फ़ायदे हैं वो देख लेते हैं। Plant can bear flower fruit earlier than those produce from seed, यानी ऐसे प्लांट जो आप VEGETATIVE PROPAGATION से लेते हो उनमें सीड जल्दी लगते हैं, फ्लावर जल्दी आते हैं, सॉरी उनमें फ्लावर बहुत जल्दी आते हैं कंपेयर टू किसके, जो सीड से ग्रो करते हैं। यानी एक पौधा तो हमने किससे लगाया, बीज से लगाया, और एक पौधा हमने क्या किया, VEGETATIVE PROPAGATION से लगाया। तो इस जो सीड से लगाया गया है, ये सीड से लगाया गया है और ये VEGETATIVE PROPAGATION से तैयार हुआ है, तो इसके अंदर फ्लावरिंग जल्दी होगी ना कि इसके अंदर। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं growing plant like banana, orange, rose, jasmine that have lost of capacity to produce seed. यानी जो ये बनाना, रोज़ और जो जास्मिन के जो प्लांट होते हैं, इनके अंदर अगर VEGETATIVE PROPAGATION होता है तो इनके अंदर क्या होता है, ये, आ, जो सीड प्रोड्यूस करने की जो कैपेसिटी होती है इनके अंदर बहुत ज़्यादा आ जाती है। ठीक है, आ, genetically similarity is maintain in the plants, यानी सेम जो पहले वाला प्लांट होता है उसके जैसा ही प्लांट अपने को दूसरा प्लांट भी मिल जाता है। Help in growing seedless fruit, और जो सीडलेस फ्रूट होते हैं वो इसके अंदर सबसे ज़्यादा बनते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हमारा cheaper and easier method of growing plants. जो ग्रोइंग प्लांट्स हैं वो, अ, VEGETATIVE PROPAGATION के थ्रू सबसे सस्ता होता है और आसानी से हो जाता है। sexual reproduction, sexual reproduction में देखते हैं सबसे पहले, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि फ्लावर के पार्ट्स क्या-क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम फ्लावर के पार्ट देख लेते हैं, उसके बाद पढ़ेंगे इसको। देखिए जो फ्लावर होता है उसके अंदर दो मेन पार्ट होते हैं, कौन से, PISTIL और STAMEN। तो जो PISTIL होता है वो तो मे-, फीमेल वाला पार्ट होता है, ठीक है, और STAMEN जो होता है वो होता है हमारा मेल वाला पार्ट। तो STAMEN जो होता है वो दो चीज़ों से मिलकर बनता है, ANTHER और FILAMENT। देखिए ये रहा फि-, अ, इसका STAMEN का डायग्राम। ये ऊपर वाला तो होता है ANTHER और ये नीचे वाला होता है FILAMENT। इसके बाद PISTIL जो होती है, PISTIL तीन चीज़ों से मिलकर बनती है, stigma, style and ovary, ठीक है। इसके बाद जो हमें ग्रीन दिखाई देता है वो सेपल्स होता है, कलरफुल पार्ट हमें फ्लावर में जो दिखाई देता है वो पेटल्स होते हैं, ठीक है। तो आई थिंक आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। अब पढ़ लेते हैं हम क्या, रिप्रोडक्ट-, sexual reproduction. When reproduction take place as a result of fusion, two or more two gametes, one from each parent, it is called sexual reproduction. यानी ऐसा रिप्रोडक्शन जिसके अंदर क्या होता है, दो गैमेट्स होते हैं अलग-अलग पेरेंट्स से, उनको हम क्या बोलते हैं, sexual reproduction. The process of fusion of male and female gamete is called fertilization. जब मेल और फीमेल गैमेट, अ, फ्लावर के अंदर फ्यूज़ होता है तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजेशन। गाइज ये मेल और फीमेल का फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइज, अ, कहलाता है, फर्टिलाइजेशन प्रोसेस कहलाती है। ये ह्यूमन बीइंग में भी होती है, एनिमल में भी होती है और प्लांट्स में भी होती है। Okay, the formation of gamete involve exchange of chromosomal genetic fragment between homologous chromosome causing genetic recombination which leads to variation. इसमें क्या होता है कि जैसे दो पेरेंट्स हैं, ठीक है, दोनों पेरेंट्स से अलग-अलग क्या हुए, गैमेट्स आए, उन दोनों गैमेट्स के अंदर क्या थे, डीएनए थे, यानी इस, इस पेरेंट का कैरेक्टर इसके अंदर आ गया और इस पेरेंट का कैरेक्टर इसके अंदर आ गया। अब हुआ क्या कि दोनों के कैरेक्टर जो थे वो दोनों कैरेक्टर जब मिल गए आपस में तो एक नई, अ, जो स्पीसीज थी या नई जो वैरायटी थी वो उभर कर आती है, ठीक है। Sexual reproduction in plant, it occurs mostly in flowering plant. ये मो-, जो फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनके अंदर होता है ये। In fact flower are the reproductive organ of plant, यानी जो फ्लावर्स होते हैं वही क्या होते हैं, प्लांट के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं, ठीक है। तो फ्लावर दो तरीके के होते हैं, एक होता है, आ, यूनिसेक्सुअल फ्लावर और एक होता है बाइसेक्सुअल फ्लावर, ठीक है। तो यूनिसेक्सुअल फ्लावर क्या होता है, यूनिसेक्सुअल फ्लावर ऐसा होता है जिसके अंदर मेल या फीमेल गैमेट में से दोनों एक ही, आ, जैसे STAMEN प्रेजेंट होगा या फिर PISTIL प्रेजेंट होगी, तो उसको तो हम बोलेंगे क्या होगा, आ, यूनिसेक्सुअल। और बाइसेक्सुअल में क्या होगा, STAMEN और PISTIL एक ही फ्लावर में प्रेजेंट होंगे। जैसे देखिए बाइसेक्सुअल फ्लावर के लिए दिया है यहाँ पर, both male and female reproductive parts stamen and carpels, carpels यहाँ पर PISTIL ही है, are present and carpel are present, जैसे हिबिस्कस और मस्टर्ड, ठीक, ठीक है। जो गुड़हल का पौधा होता है, फूल होता है, उसको हिबिस्कस रोजेस साइनेसिस कहा जाता है, ठीक है। और multiple fusion, the parent cell divide into many daughter cells simultaneously, जैसे प्लाज्मोडियम, ठीक है। तो जो multiple fission किसके अंदर होता है, प्लाज्मोडियम के अंदर। नेक्स्ट देखते हैं, ये फ्लावर के पार्ट हमने देख लिए हैं। A typical flower consists of four main whorls named calyx, sepal, corolla, petals, and androecium, stamens and gynoecium, carpels. तो ये कुछ बॉटनिकल नेम है, इनको ध्यान से देख लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए जो पार्ट ऑफ फ्लावर है उसके अंदर क्या होता है, STAMEN होता है और कार्पल होता है। कार्पल क्या हमारा PISTIL है, PISTIL, ठीक है। सॉरी गाइज, PISTIL है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो STAMEN होता है उसके दो भाग होते हैं, एक होता है filament, एक होता है anther. और जो कार्पल होता है उसके भी तीन पार्ट होते हैं, स्टाइल, ovary एंड स्टिग्मा। तो जो anther होता है उसके अंदर पोलन ग्रेन्स बनते हैं और एन गुणित होते हैं वो, ठीक है। और जो, आम, ovary होती है उसके अंदर एग सेल होती है, ठीक है। Pollen grains of a flower transfer to the stigma of the carpel of the some flower. जैसे ये हमारी क्या है, PISTIL है, ठीक है, और ये वाला पार्ट क्या है इसका, स्टिग्मा, क्या है, stigma, style, और ये है ovary, ठीक है। तो पोलन ग्रेन क्या हुए, यहाँ पर आते हैं पोलन ग्रेन्स, इसके ऊपर, स्टिग्मा के ऊपर, ठीक है। देखते हैं, चाहे वो सेम फ्लावर के हों, चाहे वो आपके डिफरेंट स्पीस, अलग पौधे के फ्लावर के हों। तो सेम फ्लावर, जैसे एक फ्लावर है उसके अंदर STAMEN और PISTIL दोनों प्रेजेंट है, तो जैसे ये यहाँ पर डायग्राम दिया हुआ है, इसमें क्या हुआ, ये जो पोलन ग्रेन है ये इस पे आकर गिर रहे हैं, तो ये तो हो गया सेल्फ पॉलिनेशन। और ऐसा ही अगर सेम फ्लावर यहाँ होता और उसके अंदर इसकी इसमें स्टिग्मा पर आकर ये पोलन ग्रेन यहाँ गिरते, तो यहाँ क्या होता, ये क्रॉस पॉलिनेशन, यानी दूसरे फ्लावर पे जब पोलन ग्रेन पहुँचते हैं तो वहाँ होता है क्रॉस पॉलिनेशन। और सेम फ्लावर पे ही अगर पोलन ग्रेन स्टिग्मा पर आकर गिरते हैं तो वो होता है सेल्फ पॉलिनेशन। और ये जो पोलन ग्रेन होते हैं वो एजेंट्स के थ्रू ट्रांसफ़र होते हैं, और ये एजेंट्स क्या-क्या हो सकते हैं, विंड हो सकती है, वाटर हो सकता है और एनिमल्स हो सकते हैं। After pollination a pollen tube grow outside out of pollen grain through which male gamete cell reach the ovary and fuse with the female germs cell. यानी जैसे ये हमारे पास क्या है, फीमेल पार्ट है, यहाँ पर आकर पोलन ग्रेन गिरे, ठीक है। अब पोलन ग्रेन क्या करेंगे, अपने अंदर से एक स्टिकी सब्सटेंस प्रोड्यूस करेंगे, और वो स्टिकी सब्सटेंस जब प्रोड्यूस होगा तो क्या होगा, एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगी। और जैसे ही ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनेगी तो पोलन ग्रेन के अंदर से जो मेल गैमेट था वो क्या होगा, इस ट्यूब से होता हुआ कहाँ पहुँचेगा, ovary वाले पार्ट के पास पहुँचेगा, ठीक है।
Fertilization, the fusion of male and female gamete is called fertilization. It occurs inside the ovary. Zygote is produced in this process. यानी जो फर्टिलाइजेशन होता है वो मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूज़ होने से होता है और ये जो प्रोसेस होती है ये ovary के अंदर होती है। ये रही गाइस ovary, इसके अंदर ये प्रोसेस होती है और जो जाइगोट होता है वो इस प्रोसेस के अंदर बनता है। Ovary ओव्यूल प्रोड्यूस करती है, ठीक है, और जिसके अंदर क्या होते हैं, एग्स, एग सेल होते हैं और पोलर न्यूक्लियाई होते हैं। देखिए ये रहा, ये स्टिग्मा है, ठीक है, और यहाँ पर ओव्यूल होते हैं, ये रहा, ये पोलन ट्यूब होती है, देखिए ये येलो कलर की यहाँ दिखाई दे रही है, और स्टाइल होता है, filament anther होता है, पोलर न्यूक्लियाई होते हैं, स्पर्म सेल होती हैं, ठीक है। इसको हम, अ, जो डबल फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस है गाइज, इस, अ, लेक्चर के बाद एक दूसरा वीडियो बनाऊंगी, उसके अंदर हम डबल फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस को कंप्लीटली समझेंगे। Zygote divide several time to form an embryo with the ovule, ये विद इन द ओव्यूल, यानी जो जाइगोट है वो क्या होता है, आ, बनता है, जब ओव्यूल क्या होता है बार बार डिवाइड होता है, एम्ब्रियो जो है बार बार जब डिवाइड होता है ओव्यूल के अंदर तो क्या होता है zygote. Among the following does not reproduce by spore formation. Spore formation के द्वारा, आ, किस कौन सी, आ, रिप्रोडक्शन नहीं होती है या कौन रिप्रोड्यूस नहीं होता है, तो इसमें आंसर आएगा गाइज हमारा यीस्ट फंगस। दर, क्योंकि यीस्ट के अंदर कौन सी प्रोसेस होती है, BUDDING की। The rapid spreading of bread mould on slice of bread are due to, यानी जो, अ, ब्रेड मोल्ड होती है उसके ऊपर जो ब-, लगातार जो स्प्रेडिंग होती है फंगस, वो किसके कारण होती है। तो पहला ऑप्शन है हमारा presence of large number of spores, right है। Presence of large number thread like branch hyphae, high branch like नहीं होता है, ये स्पोर होते हैं, ठीक है। Presence of moisture and nutrients सही है। Formation of rounded shape spiro sporangia, इसमें स्पोरेंजिया है ही नहीं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारा, आ, वन और थ्री। देखिए गाइस ये रहा आंसर इसका one and three. The asexual reproduction in the spirogyra involve, Breaking up to filament into smaller bites, division of a cell into many cells, division of a cell into two cell, formation of large number of buds. तो यहाँ पर पूछा क्या है, जो asexual रिप्रोडक्शन होता है स्पाइरोगायरा के अंदर वो होता क्या है, यानी अभी मैंने आपको इसमें थोड़ी देर पहले लेक्चर में बताया कि जो स्पाइरोगायरा होता है चाहे कितने भी टुकड़ों में टूट जाए, जो हर टुकड़ा होगा वो नए इंडिविजुअल में ग्रो करेगा। तो यानी क्या होगा, मैनी सेल्स। ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा, B. Reason for this greater similarity among the offspring produced by asexual reproduction is, यानी जो सबसे ज़्यादा सिमिलरिटी asexual रिप्रोडक्शन के अंदर पाई जाती है पेरेंट्स के साथ ऑफस्प्रिंग की, क्यों? Asexual reproduction involve only one parent, एक पेरेंट होता है। asexual, ये तो बिल्कुल सही है, ठीक है। Asexual reproduction involve two parents नहीं होता है क्योंकि एक होता है इसके अंदर। Asexual reproduction involve gamete, gamete की तो बात ही नहीं आती है, जब पेरेंट ही नहीं होंगे तो गैमेट कहाँ से होंगे इसके अंदर, ठीक है। Asexual reproduction does not involve gametes, तो हमारा आंसर क्या निकल के आया, वन एंड फोर, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, डी। ठीक है। The process of the division of cell into several cell during reproduction in Plasmodium is term, यानी जो प्लाज्मोडियम है उसके अंदर जो रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है वो कौन सी होती है? जो प्लाज्मोडियम में रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है वो होती है हमारी कौन सी, multiple fusion. Fragmentation किस में होता है? Fragmentation की प्रोसेस होती है स्पायरोगायरा में, ठीक है। BUDDING होती है ईस्ट के अंदर, बाइनरी फ्यूजन होता है अमीबा के अंदर, ठीक है गाइस। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं जो planaria worms cut horizontally in a middle. मैं आपको इस क्वेश्चन का मीनिंग बता देती हूँ कि पहले तो जो प्लेनेरिया है उसको दो, जैसे ये प्लेनेरिया है इसको दो टुकड़ों में काट दिया, फिर इसको पी और क्यू नाम दे दिया, अब इनको क्या कर दिया, चार पीसेस में काट दिया, तो पी क्यू आर एस चार नाम दे दिए। तो अब पूछा इसमें ये है कि कौन सा पार्ट जो है वो कम्प्लीटली रीजनरेट होगा। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि जो भी पार्ट, जितने भी पार्ट में डिवाइड होते हैं वो सारे पार्ट जो होते हैं वो न्यू इंडिविजुअल में क्या हो जाते हैं, कन्वर्ट हो जाते हैं। तो इसका आंसर क्या जाता, क्या आएगा, P Q R S. The number of chromosome in both parent and offspring of a particular species remain constant because, यानी जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं वो पेरेंट्स और ऑफस्प्रिंग के अंदर क्या होते हैं, कांस्टेंट रहते हैं। क्यों रहते हैं? Chromosome get double after zygote formation, नहीं, क्रोमोसोम कभी भी डबल नहीं होते। अगर डबल होते तो हमारे अंदर कितने होते हैं क्रोमोसोम, 44, ठीक है।
तो कितने हो जाते वो? 88? नो, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। टू ट्वेंटी टू पेयर्स होते हैं तो 44 क्रोमोसोम होते हैं, तो डबल तो नहीं होंगे, ठीक है। Chromosome get doubled after gamete formation, नहीं। Chromosome get halved during gamete formation, जो क्रोमोसोम जितने हैं उतने ही बने रहते हैं जब उसके अंदर क्या होता है, गैमेट फॉर्मेशन होता है, ठीक है। Chromosome get halved after germinate formation, gamete formation, जो गैमेट बन जाता है उसके बाद क्या होता है, उतने ही क्रोमोसोम बने रहते हैं, तो ये गलत है। तो हमारा आंसर क्या निकल के आएगा, chromosome get halved during generate sorry gamete formation. जो गैमेट फॉर्मेशन होता है उसमें क्या होता है, क्रोमोसोम उतने के उतने ही बने रहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, an organism capable of reproducing by two asexual reproduction method, one similar to the reproduction in yeast and other similar to the reproduction in planaria is, यानी यीस्ट और प्लेनेरिया दोनों के रिप्रोडक्शन के मोड को रिप्रेजेंट करने वाला ऐसा ऑर्गेनिज्म कौन सा है, तो वो क्या है हमारा हाइड्रा। जो ब्रायोफिलम होती है वो क्या होती है, जो VEGETATIVE PROPAGATION होता है वो होता है उसके अंदर, तो हाइड्रा में तो अलग से दे रखा ही है और है ही आंसर इसका। स्पाइरोगायरा में क्या होता है, जो स्पाइरोगायरा होता है उसके अंदर फर्मेंटेशन की, FRAGMENTATION की प्रोसेस होती है, ठीक है। और पैरामीशियम जो होता है उसके अंदर क्या होती है, जो, अ, फ्यूज़न होता है, ठीक है। इसके बाद among the following select the statement that are true regarding the sexual reproduction in flowering plant. जो फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनके रिगार्डिंग में कौन सा सेंटेंस सही है। फर्टिलाइजेशन इज कंपलसरी इवेंट होता है, होता है, ठीक है। It always result in the formation of zygote, zygote बनता है हमेशा। ऑफस्प्रिंग फॉर्म्ड आर क्लोन नहीं, ठीक है। इट रिक्वायर्ड टू पेरेंट्स सही है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, सी, वन टू एंड।